तहरीक अदम एतमाद पर जब मरियम नवाज शरीफ साहबा से आ, सवाल पूछा गया, आपने उनका जवाब सुना, कहा गया कि जहांगीर तरीन से मदद लेनी पड़ी तो क्या करेंगे। इस वक्त अपोजिशन उस पर कोई क्लियर जवाब तो नहीं दे रही है, लेकिन लग ऐसे ही रहा है कि वो किसी भी तरीके से इस अदम एतमाद को कामयाब बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन सियासत में तो हम बात रोज़ करते हैं। आज मरियम नवाज शरीफ साहबा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर किए, कहा, सहाफ़ियों का जिक्र किया, किस तरह सोशल मीडिया पर उनको गालम गलोच उनके साथ की जाती है, सियासतदान अपने सियासी मुखालफीन को किस तरह टारगेट किया जाता है। ज़रा इसके ऊपर बात कर लेते हैं कि क्या ये ट्रेंड कैसे रिवर्स हो सकता है इस मुल्क में। सियासत करें, इख्तलाफ करें, सख्त बात करें, बट सख्त बात ज़ातियात तक नहीं जानी चाहिए। ज़ैदी साहब, क्या ये बात से आप अग्री करते हैं या आपको लगता है कि भाई ये सियासत जो हो रही है वो ठीक हो रही है?
काशिफ, ग्लोबली ना पॉलिटिक्स में बहुत दफ़ा लोग बाउंड्रीज पुश करते हैं, लेकिन लोगों के घरों में जाके जिस तरह वो बेकार बेहुदा बेहुदा गुफ्तगू कर, कर रहे हैं लोगों के घर वालों पे, लोगों की माओ बहनों पे, वो किसी की बेटी किसी की माँ पे, ये क्या तरीका कार है जिनका पॉलिटिक्स से स्पेशली कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये तो वो लोग हैं जिनकी, चलो मैं तो कहता हूँ जो पॉलिटिशियन थी बीबी शहीद, उनके बारे में जहाज से हेलीकॉप्टर से गिराते थे वो हैंडबिल्स, ये तो कभी इन्होंने, ये तो एक नून लीग का तो पुराना तरीका वारदात है, ये ये कोई पहली दफा तो नहीं कर रहे, ये इनकी पूरी हिस्टोरिकल प्रेस आप देख लें, तारीख में इन्होंने ये काम किया हुआ है। वो तो पॉलिटिशियन थी, तो ये तो उनके भी नहीं छोड़ते जो पॉलिटिशियन नहीं है, जिनका कोई लेना का देने का नहीं, कोई पता नहीं घर में बेचारे, वो उनके ऊपर भी शुरू हो गए। ये इसका ए, कोई देर इज कोई इसकी जस्टिफिकेशन हो ही नहीं सकती। और जिस तरह की गुफ्तगू, और उसमें माशाल्लाह कुछ हमारे एंकर्स भी साथ मिल जाते हैं, जिस तरह उसे टीवी के ऊपर जो शो था, मतलब वो एक क्लिप मैंने देखा बाद में, मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि ये किस तरह की
सो आपका ख्याल है कि ये नहीं होना चाहिए, जातियात जातियात की बुनियाद पर गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए, किसी की ज़ाती ज़िंदगी को टारगेट नहीं होना चाहिए, गालम गलोच नहीं होनी चाहिए, किसी को इस तरह टारगेट नहीं किया।
इखलाक तो छोड़े वैसे ही ऑफ कोर्स not यार, किसकी जातियात में क्या बात कर रहे हैं।
मियाँ साहब, इसको हम रिवर्स कर सकते हैं क्योंकि आप भी, आपका भी जिक्र किया आज Murad Saeed ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, आपने भी कुछ ऐसी गुफ्तगू की थी जो आपको, मेरा भी ख्याल है कि नहीं करनी चाहिए, इंतहाई गलत गुफ्तगू आपने फरमाई किसी की फैमिली के बारे में, लेकिन क्या हम इसको वापस रिवर्स कर सकते हैं कि कोई हमारे पास है रास्ता, या अब ये इतनी सख्त हो गई है सियासत कि इधर से वापसी अब नहीं हो सकती?
नहीं काशिफ, शायद आप भूल गए हैं, आपकी प्रोग्राम में मैंने कहा था कि भले Murad Saeed ने जितनी भी गंदी गुफ्तगू असेंबली के अंदर लीडरशिप के बारे में की थी, ख़वातीन के बारे में की थी, मुझे उसके रद्द अमल में इस तरह की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए थी। मैंने माजरत की थी, मैं आज भी कहता हूँ दोबारा से कि Murad Saeed मेरा बेटा है, बेटों की तरह है, उसकी बहनें भी मेरी बेटियों की तरह हैं। मेरी उस वक्त की अल्फाज जो मैंने इस्तेमाल किए उनसे उनकी दिल आज़ारी हुई होगी, मैं उस पर उस वक्त भी शर्मिंदा था, आज भी शर्मिंदा हूँ। मगर क्या काशिफ ये कोई Imran Khan साहब करने के लिए तैयार होंगे? क्या इनके बाकी वुज़रा बात उस तरह करने के लिए तैयार होंगे कि हमसे गलतियाँ हुई हैं, हम माजरत चाहते हैं? देखें, जो हवाला दे रहे हैं ना अली जैदी, उस वक्त अगर जो कुछ हुआ था वो गलत था, उसके बाद जो कुछ होता रहा उस हद तक कोई नहीं गया। ये दोबारा रवायत जो शुरू की ये Imran Khan साहब ने शुरू की। Imran Khan साहब ने गालियां लोगों की फैमिलियों को दी, Imran Khan साहब ने इनके वुज़रा, इनके अरकान असम्बली, इनके ओहदेदार जो गंदी गुफ्तगू करता है शाबाश मिलती है Imran Khan साहब से उनको। और ये रोज लेक्चर देखिए इनके पास काबीना की,
नहीं, मुझे एक बात बताएं, मैंने अभी आबिद शेर अली साहब की ने किसी की वालदा के बारे में कुछ लिखा सोशल मीडिया पे, आप लोग शाबाश देते हैं या उनको कहते हैं कि आपको नहीं करना चाहिए? मैं जान, जानना चाहता हूं, आप अपनी पार्टी का जवाब दे दें, मैं जरा उनसे उनकी पार्टी का जवाब भी ले लेता हूं।
मैं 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 Kashif Abbasi, मैंने अपने से शुरू किया और मैं सब के लिए ये कहता हूं कि किसी तौर पर भी किसी फैमिली के बारे में इस तरह की गुफ्तगू नहीं की जानी चाहिए। मगर जो मैंने रवैया अपनाया आपके प्रोग्राम में इससे पहले और आज फिर मैंने उसका मुझे इदराक है, मैं कह रहा हूं भले उसने जो भी गलत अल्फाज इस्तेमाल किए थे, गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की थी Murad Saeed ने, मगर फिर भी मुझे अब वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे जो मैंने किए।
ठीक हो गया, और आपने माजरत भी कर ली उसके लिए, ठीक हो गया।
मैं शर्मिंदा हूं उस बात पे। म, मगर क्या क्या Imran Khan करेंगे?
अली जैदी साहब, मैं जरा जैदी साहब से ही पूछ लूं, क्या हम इन सर, लेकिन मैं मसला ये देखें, प्रॉब्लम ये है जैदी साहब कि यहां पर हर चीज को थोड़ा सा मिक्स भी कर देते हैं, यानी सियासत पे एक दूसरे को कहना चोर डाकू, मुझे लगता है कि इस पे भी लोग बहुत ज्यादा पर्सनल ले जाते हैं, कोई कह गया तुम चोर हो तुम डाकू हो, कहते सारे एक दूसरे को है लेकिन सुनने को कोई तैयार नहीं है। वो वो कम से कम कुछ रेड लाइंस तो ड्रॉ होनी चाहिए सबकी तरफ से कि यहां से आगे किसी को किसी को भी नहीं, ना ट्रीटमेंट, ना कोई हुकूमत में हो तो कोई कहे कि मैं एटीए की एफआईआर काटूंगा किसी के खिलाफ, ना जेल डालूंगा, ना गिरफ्तारियां करूंगा। ये कोई रेड लाइंस होनी चाहिए जैदी साहब या नहीं होनी चाहिए? बस ठीक है जैसा चल रहा। और आप आज हुकूमत हैं, you have the bigger responsibility.
देखें, मुझे जरा मैं मैं हुकूमत में नहीं था, आज हूं, कल क्या पता किसने क्या देखी, लेकिन मुझे जरा ये बता दें, एक तो ये बड़ा नैरेटिव कि जी Imran Khan साहब, कब ये ऐसे हुआ है? इनको दी होगी शायद इनके लीडरों ने, हमें तो कभी नहीं ऐसे कभी। और कब किसने बात की किसी की बहनों और माओ के और बीवियों के बारे में, जरा मुझे बता दें। अगर किए तो मैं माजरत कर लूंगा, चले मुझे बताएं
ये ये बता दें, ये ये बता दें मियां साहब, कोई ऐसा बयान बता दें Imran Khan, I am sure आपको याद होगा जो उन्होंने को किसी की खातून, किसी के घर की खातून के
जी नैरेटिव।
मैं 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 अर्ज करता हूँ, मैं आपसे ये कह रहा हूँ काशिफ, और ऑन ओथ कह रहा हूँ, मैं ऐसा बंदा नहीं हूँ कि अगर मेरे से कोई गलती हुई हो तो मैं उसका एतराफ़ न एतराफ़ ना करूँ जब मुझे एहसास हो।
बारे में कुछ कहा।
मुझे एहसास उस वक्त भी हुआ, मैंने उसकी माजरत की।
आपने तो अपनी जात की माफी मांग ली ना, वो कह रहे हैं कि Imran Khan ने किसी की मां बहन बेटी के बारे में जो कुछ कहा वो जरा बता दें, वो ताकि हम उनको भी कहें ना कि ये भी करते हैं इस तरह के काम।
यार काशिफ एक सेकंड, एक सेकंड ना काशिफ, हौसला तो हौसला तो करें ना, हौसला करें मेरे भाई। मैं आपको कह रहा हूं कि रिकॉर्ड पे है, असेंबली के अंदर Murad Saeed ने हमारी लीडरशिप की ख़वातीन के बारे में क्या गुफ्तगू की थी और Imran Khan की मौजूदगी में की थी। क्या उस पर Imran Khan साहब शर्मिंदा हैं? क्या Murad Saeed को डांटा?
नहीं, क्या कहा था
क्या Murad Saeed को समझाया?
जैदी साहब पूछ रहे क्या कहा था?
उसके बाद भी मैं मैं अपने ज़ुबान पे वो अल्फाज नहीं ला सकता जिस तरह मैं Murad Saeed के बारे में जो गुफ्तगू की थी, मैं नहीं दोहराना चाहता। मैं इसी तरह किसी ख़वातीन के मुतल्लिक जो उसने
सर मैं तो देखें Imran Khan साहब ने कुछ कहा जो आपको याद हो?
काशिफ?
गंदी गुफ्तगू की थी, गलीज गुफ्तगू की थी, गंदी गुफ्तगू की थी
आप निकाल देना, आपके पास क्लिप होगा, चलाएं क्लिप, आप चलाएं क्लिप, बताएं काशिफ, क्लिप चलाएं,
मैं मेरे पास तो इस टाइम रेडी नहीं है, मैं अभी इधर से एकदम ऑन नोट, एक्चुअली मुझे याद नहीं है कि क्या हुआ हो।
चलाएं काशिफ। अच्छा कि आप बता दें क्या क्या था, मुझे बता तो दें कि हमारे पार्टी से कभी किसी ने किसी की माँ बहन या किसी की बीवी या किसी की
और Imran Khan की मौजूदगी में।
क्या किसी को बच, ब, किसी के चलन पे कुछ कहा कि कोई हिंट ही दे दें
बेटी के बारे में बताएं ना, बताएं ना मुझे,
मियां साहब?
और अच्छा फिर काशिफ एक सेकंड रुक जाए फिर, अगर अगर एक सेकंड अली अली एक सेकंड, अली एक सेकंड, अली एक सेकंड, मुझे ये बताएं कि अली अमीन गंडापुर जो हैं उसने क्या गुफ्तगू की थी?
मैं तो पूछ रहा हूं। मैं अगर दिए तो अनकंडीशनल माफी, लेकिन बताएं कब दिए।
क्या वो लच्चर गुफ्तगू नहीं थी?
बिल्कुल थी, बिल्कुल थी, ये बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन लेकिन मैंने आपको आबिद शेर अली भी गिना दिया, मैं आपको तलाल चौधरी साहब की जलसे की तकरीर सुना देता हूं।
क्या मरियम नवाज शरीफ के बारे में जो उसने कहा था? और भाई काशिफ इस तरह ना करें, काशिफ इस तरह ना करें।
मैं क्या करूं, क्या करूं सर? मैं आपको यह कह रहा हूं, मैं आपको सुनाऊं गुफ्तगू, क्या बात कर रहे हैं आप?
मैंने मैंने मैं
मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि गुफ्तगू से दूर जाने का करें, आप तो एक साइड सुना के दूसरी को कहते हैं उसकी बात ना करना मेरे सामने।
मैं मैं, मैं हाँ ये ये बात है, ये बात है असल जो
मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूं क्या हमने इसको इससे दूर जाना है कि नहीं?
जो जो बात अभी आप कर रहे हैं ये है असल बात कि हम वो सारे क्लिप सुनवाने की बजाय हम ये अहद करें कि हम सबको जो गलतियां हम सब ने की हैं दोबारा से दोहराएं ना और पिछली पे माफी मांगे।
जैदी साहब, जैदी साहब, मैं आपको एक, एक चलो मैं मैं मियां साहब जो बात कहना चाह रहे हैं मैं उसको जरा थोड़ा सा मैं सवाल की शक्ल में ले आऊं। मैं दोनों पार्टियों के लीडरों की आपको जलसों की तकरीरें सुना सकता हूं, जलसों में जिसमें Not the top leadership, उसके नीचे की लीडरशिप दूसरे की। आबिद शेर अली साहब की ट्वीट का मैंने जिक्र कर दिया, तलाल चौधरी साहब का मैंने, मैं अभी आपको रिसेंटली तकरीर थी जिसमें जो सुनी मैं और I was कि ये अब पब्लिक फोरम्स हैं, अब क्या करें, ये जलसे की तकरीर है। क्या ये पार्टियां ये फैसला कर सकती हैं कि ये जलसों में भी नहीं होना चाहिए?
फैसला क्या करना, मैं तो कह रहा हूँ नहीं होना चाहिए। इसमें तो फैसला ऑलरेडी हुआ हुआ है, हमने से नहीं किया है। मैं इनसे पूछ रहा हूँ, बता दें। इन्होंने अली अमीन गंडापुर की बात की, अली अमीन गंडापुर ने कहा कि उन्होंने बहुत सारा प्लास्टिक सर्जरी कराई है, ये उसने कहा था ना, उन्होंने ये कहा था ना। और वो एक
जी मेरे पास रखा, अगर आप कहें तो मैं चला देता हूँ उसको।
नहीं, वो ये इसी तरह की बात उन्होंने की थी मेरे ख्याल में।
काशिफ रहने दें यार,
लेकिन मैं,
हाँ यही बात की थी
ये गंद है, गंद है काशिफ, जो आप बात कर रहे हैं
मैं, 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 मैं मेरी बात
बिल्कुल।
वही
मेरी बात तो।
मैं।
ठीक है।